यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं Hindustan Ki Jhalak. दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे Jharkhand राज्य fasal rahat yojana का केवाईसी करते समय आपका मोर्फो फिंगर स्कैनर डिवाइस काम नहीं कर रहा है, उसमें लाइट नहीं जल रहा है। ई केवाईसी करते समय आपका फिंगर स्कैनर में लाइट नहीं जल रहा है, तो कैसे सेटिंग करना है, क्या प्रोसेस है, आज के इस वीडियो में आपको लाइव करके दिखाएंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को करते हैं शुरू। सबसे पहले आपको कंप्यूटर या लैपटॉप के स्क्रीन में आना है और यहाँ पर आपको सर्च के ऑप्शन में कंट्रोल पैनल सर्च कर लेना है और आपको कंट्रोल पैनल को ओपन करना है। फिर आपको प्रोग्राम में जाना है। प्रोग्राम में जैसे ही जाएंगे आपको यहाँ पर आरडी सर्विस दिखेगा। सभी आरडी सर्विस को आपको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए Jharkhand Rd Service है, इसको पहले हम अनइंस्टॉल कर लेते हैं। उसके बाद Morpho Rd Service को अनइंस्टॉल करेंगे। यहाँ पर देखिए नीचे आपको दो Morpho Rd Service का एक यूएसबी और एक ड्राइवर दिखेगा, तो दोनों को आपको बारी-बारी से अनइंस्टॉल कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों मेरा दोनों आरडी सर्विस का सॉफ्टवेयर अनइंस्टॉल हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको गूगल सर्च में या Jharkhand Rd Service टाइप करके सर्च कर लेना है। सर्च करते ही पहला वेबसाइट दिखेगा, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे उस पर क्लिक करेंगे इस प्रकार का वेबसाइट पर आप पहुंच जाएंगे। यहाँ पर स्क्रीन में आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर आपको पीसी का ऑप्शन दिखेगा, इस पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते हैं पहला देखिए Jharkhand Rd Service सेटअप है, यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं Jharkhand Rd Service डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर देखिए डाउनलोड हो चुका है, उसे ओपन करके आपको इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ पर देखिए ओपन करते ये इंस्टॉल हो रहा है, तो यहाँ पर आपको वेट करना है, प्रतीक्षा करना है इंस्टॉल होने तक का। यहाँ पर मेरा इंस्टॉल हो रहा है।
यहाँ पर देखिए सक्सेसफुली मेरा Jharkhand RD service install हो चुका है। उसके बाद आपको दूसरा पेज लेना है या तो उस पेज को काट देना है। यहाँ पर आपको morpho Rd service type करके सर्च कर लेना है और आपको नया morpho Rd service download कर लेना है। सर्च करते ही पहला वेबसाइट दिखेगा। यहाँ पर देखिए स्क्रीन में देखने को मिल रहा होगा आरडी सर्विस ऑनलाइन, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको साइड में देखिए डाउनलोड का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर आपको डाउनलोड पे चले जाना है। उसके बाद तीसरा ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, देखिए download H T T P local host, तो इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये आरडी सर्विस आपका डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों मेरा पहले से ही डाउनलोड है स्क्रीन में, यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। देखिए ये देखिए आपको देखने को मिल रहा होगा लोकल होस्ट है, ये मैं पहले से ही डाउनलोड करके रखा हूँ। तो इस पे आपको राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। देखिए राइट क्लिक करते हैं एक्सट्रैक्ट फाइल का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो इस पे आपको क्लिक करके जैसे इस पे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर ओके का ऑप्शन आएगा, ओके पे क्लिक करके आपको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों मैं पहले से ही एक्सट्रैक्ट करके रखा हूँ, स्क्रीन में यहाँ पर देखिए देखने को मिल रहा होगा, देखिए विंडोज आरडी सर्विस, तो इस पर क्लिक करके ओपन कर लेना है। ओपन करेंगे तो यहाँ पर सेटअप देखने को मिलेगा, इस पर राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे ये सॉफ्टवेयर रन होगा। इसके पहले दोस्तों आपको लोकल डिस्क पे जाना है, उसको ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको दो फाइल देखने को मिलेगा मोर्फो का, इन दोनों फाइल को आपको डिलीट कर लेना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको स्क्रीन में देखने को मिल रहा है, इसको डिलीट कर लेना है। यहाँ पर पहला फाइल डिलीट हो चुका है, दूसरा फाइल भी हम डिलीट कर लेंगे। उसके बाद morpho Rd Service को इंस्टॉल करेंगे। उसके बाद यहाँ पर फिर से राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक करेंगे। अलाउ का परमिशन मांगेगा, अलाउ कर देना है। अलाउ करते ही आपका आरडी सर्विस इंस्टॉल होने लगेगा। तो यहाँ पर मेरा आरडी सर्विस इंस्टॉल हो रहा है, स्क्रीन में आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पर आपको वेट करना है। यहाँ पर मेरा आरडी सर्विस इंस्टॉल हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर आप कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना चाहते हैं तो फिनिश पे क्लिक कीजिए, नहीं तो नो पे क्लिक करके आपको फिनिश पे क्लिक कर देना है। फिनिश पे क्लिक करने के बाद फिर से आपको लोकल डिस्क पे जाना है। तो चलिए हम फिर से लोकल डिस्क पे चले जाएंगे, उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको देखिए Morpho Rd Service का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, जो कि हम पहले आपको डिलीट करके दिखाए थे। यहाँ पर देखिए आ चुका है, तो उस पर आपको क्लिक करके ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर देखिए कॉन्फ़िग सेटअप का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस पर आपको क्लिक कर देना। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए कम्युनिकेशन मोड है, यहाँ पर कम्युनिकेशन मोड जीरो है, तो यहाँ पर आपको कम्युनिकेशन मोड को वन कर देना है, कैंसिल करके वन कर देना है। उसके बाद यहाँ कैंसिल बटन पे क्लिक कर देना, यहाँ सेव का ऑप्शन आ जाएगा, सेव पे क्लिक कर देना। उसके बाद फिर से कॉन्फ़िग सेटिंग में क्लिक करेंगे, यहाँ पर चेक कर लेंगे, देखिए देखते हैं कम्युनिकेशन मोड वन हुआ है कि नहीं। यहाँ पर देखिए कम्युनिकेशन मोड वन हो चुका है, तो इसे हम कैंसिल कर देंगे, पूरे पेज को काट देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना कंप्यूटर या लैपटॉप को रिस्टार्ट कर लेना है। उसके बाद फायरफॉक्स ब्राउज़र को ओपन करना है। यहाँ पर मैं रिस्टार्ट करने के बाद फायरफॉक्स ब्राउज़र को ओपन कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिए ओपन हो चुका है। उसके बाद हम यहाँ Jharkhand Rd Service टाइप करके सर्च कर लेंगे। सर्च करते ही पहला वेबसाइट देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करते हैं Jharkhand राज्य fasal rahat yojana की वेबसाइट पर चले आएंगे। यहाँ पर प्रज्ञा केंद्र लॉगिन करें का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस पर हम क्लिक कर लेंगे। क्लिक करते हैं यहाँ पर आपसे C S C I D password मांगा जा रहा है। उसके बाद कैप्चा फिल करके साइन इन पे क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पर मैं सभी को फिल कर दिया हूँ। उसके बाद कैप्चा को फिल कर लेते हैं। उसके बाद साइन इन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर मैं कैप्चा को फिल कर लिया, उसके बाद साइन इन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही साइन इन पे क्लिक करेंगे, Jharkhand राज्य fasal rahat yojana ई के वाई सी के ऑप्शन पे आप लॉगिन हो जाएंगे। यहाँ पर देखिए आपको केवल निःशुल्क ई के वाई सी करें का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो इस पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। उसके पहले दोस्तों आपको यहाँ पर सर्च में देखिए सर्विस टाइप करके सर्च कर लेना है और अपना मोर्फो को रन कर लेना है। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे मोर्फो एम टाइप करके सर्च करेंगे तो देखिए Morpho Rd Service आ जाएगा। यहाँ पर देखिए रीस्टार्ट है, तो इस पर क्लिक करके आपको आ, अपना आरडी सर्विस को रीस्टार्ट कर लेना है या मोर्फो फिंगर स्कैनर डिवाइस को लगा करके रखना है। यहाँ पर देखिए रीस्टार्ट हो चुका है। उसके बाद केवल निःशुल्क ई के वाई सी करें के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आधार नंबर फिल करने के लिए बोला जा रहा है, तो यहाँ पर हम आधार नंबर को फिल कर लेंगे। उसके बाद टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके proceed to only e K Y C पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर मैं आधार नंबर को फिल कर रहा हूँ। यहाँ पर मैं आधार नंबर को फिल कर लिया। उसके बाद बॉक्स पे टिक करके proceed to only e K Y C पर क्लिक कर देंगे। जैसे उस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको वेट करना है। देखिए इस प्रकार का पेज खुल करके आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर फिंगर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पर देखिए डिवाइस नॉट रेडी देखने को मिल रहा है।
तो इस प्रकार का यहाँ पर प्रॉब्लम आ रहा है। फिर से क्लिक करेंगे। फिर से क्लिक करने पर भी देखिए डिवाइस नॉट रेडी आ रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, इस पेज को कट कर देना है। कट करने के बाद आपको फिर से सर्च के ऑप्शन में सर्विस टाइप करके सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद यहाँ पर उस पर क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद morpho Rd service type करके सर्च करके रीस्टार्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर हम दोबारा रीस्टार्ट कर रहे हैं morpho Rd service को। देखते हैं morpho finger scanner device support कर रहा है या नहीं। यहाँ पर देखिए ये रीस्टार्ट हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए एक नोटिफिकेशन आया है, स्क्रीन में आप देख पा रहे होंगे। देखिए ये फिर से कट चुका है। यहाँ पर दोस्तों हम फिर से कंट्रोल पैनल में जाएंगे और morpho Rd service को अनइंस्टॉल करके फिर से इंस्टॉल कर लेते हैं। हो सकता है morpho Rd service में कोई प्रॉब्लम हो। तो यहाँ पर फिर से हम morpho Rd service के दोनों सॉफ्टवेयर को अनइंस्टॉल कर लेंगे और फिर से हम इंस्टॉल इसे करेंगे। देखिए ये दोनों Rd service uninstall हो रहा है। यहाँ पर देखिए दोनों morpho Rd service uninstall हो चुका है। उसके बाद हम गूगल सर्च में फिर से morpho Rd service type करके यहाँ पर new fresh morpho RD service को डाउनलोड कर लेंगे। पहले दोस्तों हम डाउनलोड करके आपको नहीं दिखाए थे, पहले से डाउनलोड किया हुआ था। यहाँ पर हम फिर से लोकल होस्ट को डाउनलोड कर लेंगे। यहाँ पर देखिए मेरा डाउनलोड हो रहा है। यहाँ पर देखिए डाउनलोड हो चुका है। उसके बाद शो फोल्डर पे क्लिक कर देंगे। जहाँ पर भी आपका डाउनलोड हुआ होगा वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए नीचे देखने को मिल रहा है। तो इस पर हम राइट क्लिक करके यहाँ पर देखिए एक्सट्रैक्ट फाइल का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो हम एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ पर इस प्रकार का दिखेगा, ओके कर देंगे। यहाँ तो यहाँ पर दोस्तों मेरा फाइल एक्सट्रैक्ट हो रहा है, तो यहाँ पर आपको वेट करना है। यहाँ पर देखिए दोस्तों मेरा विंडोज Rd service extract हो चुका है, तो इसे हम ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर सेटअप दिखेगा, इस पर राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए हम रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक कर लेंगे। जैसे ही रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर मेरा morpho Rd service फिर से इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको इंस्टॉल होने तक का वेट करना है।
यहाँ पर मेरा morpho Rd Service install हो चुका है, नो पे क्लिक करके फिनिश कर देंगे। यहाँ पर दोस्तों मेरा दोबारा morpho Rd Service install हो चुका है। उसके बाद हम फिर से लोकल डिस्क पे जाएंगे और यहाँ पर कॉन्फ़िग सेटिंग में देखिए डिवाइस रजिस्ट्रेशन फेल्ड दिखने को मिल रहा है, ओके कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर कॉन्फ़िग सेटिंग में देख लेंगे यहाँ पर मेरा कम्युनिकेशन मोड वन है कि नहीं। यहाँ पर फिर से नहीं तो कम्युनिकेशन मोड को वन करना होगा। यहाँ पर देखिए कम्युनिकेशन मोड जीरो है तो हम यहाँ पर फिर से वन कर लेंगे। उसके बाद फिर से कैंसिल पे क्लिक करेंगे, सेव का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर सेव हो चुका है। उसके बाद इस पेज को कट कर देंगे। कट करने के बाद हम फिर से Jharkhand राज्य fasal rahat yojana की वेबसाइट पर चले आएंगे। यहाँ पर फिर से फिंगर पे क्लिक कर देंगे। फिंगर पे क्लिक करते ही देखिए यहाँ डिवाइस नॉट रेडी फिर से आ रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों मेरा जो प्रॉब्लम है ये मेरा यहाँ डेट और टाइमिंग का प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर नीचे आपको कॉर्नर में डेट एंड टाइम दिखेगा, इस पे आपको राइट क्लिक करना है। यहाँ पर एडजस्ट डेट एंड टाइम का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे उस पर क्लिक करेंगे इस प्रकार का पेज आपके सामने खुल करके आ जाएगा। नीचे देखिए एडिशनल डेट है, date time and regional setting है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद डेट एंड टाइम पहला है, पहला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। उस पर क्लिक करते ही इस प्रकार का यहाँ पर देखिए इंटरनेट टाइम का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस पे आपको चले आना है। आने के बाद यहाँ पर देखिए टाइम आठ बज कर के तेईस मिनट आपको देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पर आपको देखिए चेंज सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो आपको चेंज सेटिंग पे क्लिक कर देना है। उसके बाद अपडेट नाउ का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका डेट और टाइम सेट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए दस बजकर के तेरह मिनट हो चुका और सात नवंबर टाइमिंग भी आ चुका है। यहाँ पर देखिए टेम्पोररी चेक अनसक्सेसफुली, अब मेरा morpho Rd Service ऐसा शो कर रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों मेरे कंप्यूटर में इंटरनेट नहीं है, इसलिए अनसक्सेसफुली देखने को मिल रहा है। तो चलिए यहाँ पर हम नेट कनेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद दोबारा मोर्फो को खोल करके लगाते हैं। यहाँ पर देखिए device is ready to use आ चुका है, तो यहाँ पर हम ओके कर देंगे या तो ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद हम फिर से Jharkhand राज्य fasal rahat yojana की वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। उसके बाद फिंगर पे क्लिक कर देंगे। फिंगर पे क्लिक करते हैं देखिए मेरा मोर्फो फिंगर स्कैनर डिवाइस में लाइट जल चुका है। तो इस प्रकार से दोस्तों आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगा और इस प्रकार से आप बड़े ही आसानी से सेटिंग कर पाएंगे। यहाँ पर देखिए मेरा फिंगर स्कैनर डिवाइस में लाइट जल चुका है और यहाँ पर आप फिंगर लगा करके ई के वाई सी कर सकते हैं। उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, साथ ही हेल्पफुल भी लगा होगा। आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं यह वीडियो आपको कैसा लगा। और साथ ही दोस्तों, किसान का ई केवाईसी कैसे करना है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसका वीडियो पहले से ही चैनल में अपलोड है, चाहे तो आप चैनल में जा करके वीडियो को देख सकते हैं और साथ ही डिस्क्रिप्शन में भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप जा करके वीडियो को देख करके ई केवाईसी कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको Morpho Rd Service को कैसे सेटअप करना है, सेटअप करके कंप्लीट प्रोसेस को बताया हूं। उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, साथ ही हेल्पफुल भी लगा होगा। आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं यह वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो को बनाने का उद्देश्य है जानकारी प्राप्त करना। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।